इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आईफोन से एंड्रोइड में वाट्साप हिस्ट्री ट्रांसफर करने के लिए वाजब माईग्रेटर का इस्तिमाल कैसे करें। सबसे पहले अपने आईफोन को अपने PC या Mac से कनेक्ट कर लें। iTunes चालू करें। अपने आईफोन आईकन पर क्लिक करें, यह पक्का कर लें कि Encrypt Local Backup वाले चेक बॉक्स में सही का निशान नहीं लगा हो और Backup Now दबाएं। इसके बाद अपना ब्राउजर खोलें, WhatsAppMigrator.com पर जाएं, iPhone Viewer Installer डाउनलोड करें और इसे चलाएं। बताए गए इंस्टलेशन चरणों का पालन करें और प्रोसेस पूरा हुजाने के बाद प्रोग्राम को रन करें। अपनी डिबाइस चुनें और Raw Files आईकन पर क्लिक करें। Preview Mode पर जाएं, विंडो के Buy और Word folder देखें, जिसके नाम के आखिर में whatsapp.shared हो और इसमें से chatstorage.sqlite file एक्सपोर्ट करें। यदि आप अपना मीडिया भी इंपोर्ट करना चाहते हैं, तो मीडिया फोल्डर एक्सपोर्ट करने के लिए उपरोक्त चरणों का पालन करें। इसके बाद अपना Android phone कम्प्यूटर से कनेक्ट करें, और मीडिया फोल्डर और chat storage फाइल डाउनलोड फोल्डर में कॉपी करें। आप Dropbox या Google Drive का भी प्रयोग कर सकते हैं, या यह करें कि खुद को अटाच्मेंट के साथ एक e-mail भेज़ दें। कृप्या WhatsApp Migrator का इस्तिमाल करने से पहले WhatsApp को अनिंस्टॉल कर दें। इसके बाद Google Play Store से WhatsApp Migrator इंस्टॉल करें। अप्लिकेशन खोलें और यह पक्का कर लें कि WhatsApp Migrator ने डेटा बैकप का पता लगा लिया है। और फिर Play बटन दबाएं। कुछी सेकेंड में, चैट हिस्ट्री आपके Android स्मार्टफोन में ट्रांसफर हो जाएगी। अब Google Play Store पर जाएं, WhatsApp इंस्टॉल करें, अपना फोन नंबर डाल कर इसे अक्टिवेट करनें और रिस्टोर पर क्लिक करें। बस, आपका काम हो गया। WhatsApp चैट हिस्ट्री और मीडिया फाइलिंग आपके Android स्मार्टफोन में सफलता पूर्बग ट्रांसफर हो जाएंगी। WhatsApp Migrator की मदद से एक से दूसरी डिवाइस पर जाना अब आसान है। कि छूसरी तwegen आपके एक उन अब रिस्ट्राइब हो फिस्ट्रावार गया। झाल झाल